तो दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो ये सोचते हैं कि आर्ट स्ट्रीम से ट्वेल्थ या फिर अपना ग्रेजुएशन पूरा करने के बाद हमारे पास बहुत ज़्यादा Career Option नहीं होता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों अगर आपने अपना ट्वेल्थ आर्ट स्ट्रीम से पास किया है और आपने अपना ग्रेजुएशन यानी कि BA किया है अपने ग्रेजुएशन में, तो उसके बाद भी आपके पास कई सारे Career Option होते हैं। कई सारे आप कोर्सेज़ को कर सकते हैं, कई सारे फील्ड में आप अपना जॉब पा सकते हैं और आप एक अपना बेहतर करियर बना सकते हैं। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे होने वाला है कि BA के बाद कौन-कौन से फील्ड में आप जॉब पा सकती हैं। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि करियर से रिलेटेड वीडियो यहाँ पे आपको मिलती रहती है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों BA करने के बाद जो पहला फील्ड है जिसमें आप अपना करियर बना सकते हैं वो है लॉ फील्ड। लॉ फील्ड में सबसे पहले नंबर पे आता है वकील का। दोस्तों आप अब BA करने के बाद आप एक वकील बन सकते हैं। दोस्तों वकील बनने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ट्वेल्थ आपका किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है। इसके बाद अगर आपको एक लॉयर बनना है तो उसके लिए आपको करना ये होता है कि आपको BA, इसके बाद BA LLB करना होता है। दोस्तों अगर आप कम समय में BA LLB करना चाहते हैं, आप वकील बनना चाहते हैं तो आप BA LLB कर सकते हैं। अगर आपने BA भी कर लिया है तो आप LLB कोर्स को भी कर सकते हैं, पर इसमें ज़्यादा टाइम आपको लग जाता है क्योंकि आपको तीन साल के BA को करना होता है, फिर तीन साल LLB कोर्स को करना होता है, इसमें छः साल लग जाते हैं। अगर आप BA LLB करते हैं तो आप पाँच साल में ही आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है। इस कोर्सों में एडमिशन के लिए आपको क्लैट एग्जाम को भी आपको क्लियर करना पड़ सकता है अगर आप इंडिया के टॉप कॉलेज या फिर गवर्नमेंट कॉलेज से इस कोर्स को करना चाहते हैं। दोस्तों आप लॉयर बन जाते हैं तो आपकी जो सैलरी रहती है वो लगभग चालीस हज़ार रुपये मंथली की सैलरी आपको यहाँ पे दी जाती है। तो आपको एक अच्छा विकल्प Career Option हो सकता है अगर आप BA के बाद किसी फील्ड में अगर आप जॉब पाना चाहते हैं तो लॉ फील्ड में आपके लिए एक बेहतर विकल्प है। दूसरा फील्ड है आपका टीचिंग का फील्ड। दोस्तों आप BA करने के बाद टीचिंग के फील्ड में भी अपना करियर बना सकते हैं। दोस्तों एक टीचर बनने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ट्वेल्थ के साथ आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए जो आप BA कर लिए हैं। इसके साथ आपको एमए कर सकते हैं या फिर आप बीएड कोर्स को भी कर सकते हैं। टीचर बनने के लिए आपके पास बीएड या फिर एमए कोर्स की डिग्री होना अनिवार्य है। दोस्तों आप गवर्नमेंट टीचर बनना चाहते हैं तो उसके लिए टेट या फिर सी टेट या फिर सुपर टेट के एग्ज़ाम भी आयोजित किए जाते हैं जिसे आपको क्लियर करना होता है। इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आप एक गवर्नमेंट टीचर बन सकते हैं या फिर आप चाहें तो आप प्राइवेट स्कूल या फिर कॉलेजेस में जाके आप वहाँ पे टीचिंग पढ़ा सकते हैं। बात करें इनकी सैलरी की तो अगर आप एक टीचर बन जाते हैं तो आपकी जो सैलरी रहती है, यदि आप गवर्नमेंट कॉलेज या फिर स्कूल में टीचर बनते हैं तो वहाँ पे लगभग पैंतीस से साठ हज़ार रुपये आप मंथली के वहाँ से अर्न कर सकते हैं। अगर आप प्राइवेट स्कूल के टीचर बनते हैं तो आप दस हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये मंथली के अर्न कर सकते हैं। तीसरा का जो आपका फील्ड है वो है आपका फैशन या फिर टेक्सटाइल डिज़ाइनर बन के। दोस्तों इस फील्ड में अभी आप अपना करियर बना सकते हैं। इसके लिए करना यह होगा कि आपको सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास करना होगा, इसके बाद आपको BA करना होगा।
BA करने के बाद आप फैशन डिज़ाइनिंग के कोर्स को कर सकते हैं और वहाँ से आप एक टेक्सटाइल डिज़ाइनर या फिर फैशन डिज़ाइनर बन सकते हैं। दोस्तों बात करें इनकी सैलरी की तो इनकी जो सैलरी रहती है वो लगभग बीस से तीस हज़ार रुपये मंथली सैलरी इनकी स्टार्टिंग में होती है और जैसे इनका एक्सपीरियंस बढ़ता है इनकी सैलरी भी बढ़ती रहती है। इसके बाद चौथा जो Career Option है वो है आपका होटल मैनेजमेंट के फील्ड में आप अपना कैरियर बना सकते हैं। दोस्तों होटल मैनेजमेंट कोर्स को करने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। इसके बाद ट्वेल्थ के बाद भी आप होटल मैनेजमेंट कोर्स को कर सकते हैं या फिर अगर आपने BA भी कर ली है फिर भी आप होटल मैनेजमेंट कोर्स को कर सकते हैं। दोस्तों इस कोर्स को करने के बाद आप होटल मैनेजर बन सकते हैं, इवेंट मैनेजर बन सकते हैं और कई सारे Career Option आप होटल के मैनेजमेंट के फील्ड में आप Career Option निकल के आते हैं, जहां पे आपको काफ़ी अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी वहां पे होती है। बात करें इनकी सैलरी की तो इनकी सैलरी जो रहती है होटल मैनेजमेंट कोर्स को अगर आप कर लेते हैं तो जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहेगी वो लगभग बीस से पच्चीस हज़ार रुपये आपकी मंथली सैलरी रहती है और आपके एक्सपीरियंस के बाद लगभग पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये आप मंथली के अर्न कर सकते हैं। इसके बाद आता है नेक्स्ट, जिसमें आप फील्ड में अपना कैरियर बना सकते हैं, वो होता है न्यूज़ न्यूज़ रिपोर्टिंग, यानी कि एक रिपोर्टर बन सकते हैं, आप पत्रकार बन सकते हैं। उसके लिए करना यह होगा कि आपको सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास करें। ट्वेल्थ के बाद भी आप बीजेएमसी कोर्स को कर सकते हैं, यानी कि bachelor of journalism and mass communication, इस कोर्स को कर सकते हैं, या फिर आपने BA भी कर लिया है फिर भी आप इस कोर्स को कर सकती हैं। यह कोर्स आपका चार साल का होता है। दोस्तों इस कोर्स को करने के बाद आप एक रिपोर्टर बन सकते हैं, न्यूज़ एंकर बन सकते हैं और कई सारे Career Option न्यूज़ के फील्ड में आप बना सकते हैं। दोस्तों बात करें इनकी सैलरी की तो इनकी स्टार्टिंग सैलरी लगभग बीस से तीस हज़ार रुपये होती है और आगे चल के इनकी लगभग सैलरी पचास हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपये भी हो सकती है मंथली की भी। तो एक अच्छा Career Option ये भी आपके पास हो सकता है। इसके बाद आता है आपका ग्राफिक डिजाइनिंग का। दोस्तों अगर आप ग्राफिक डिजाइनर बनना चाहते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग के फील्ड में अपना कैरियर बनाना सकते चाहते हैं, BA करने के बाद फिर भी आप इसमें बना सकते हैं। इसके लिए आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, BA भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको ग्राफिक डिजाइनिंग में कोर्स में आप कर सकते हैं। इन कोर्सों को करने के बाद जो आपकी सैलरी रहती है वो लगभग स्टार्टिंग में पच्चीस से तीस हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग दिया जाता है और आपके एक्सपीरियंस के बाद लगभग तीस से चालीस हज़ार रुपये या फिर पचास हज़ार रुपये मंथली के भी अर्न कर सकते हैं। और लास्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो BA के स्टूडेंट, काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं वो चूज़ करते हैं, वो है कि government job की तैयारी भी आप कर सकते हैं BA करने के बाद। दोस्तों government job की तैयारी में कई सारे, जैसे कि आप बैंकिंग सेक्टर के जॉब के लिए तैयारी कर सकते हैं या फिर रेलवे के लिए आप तैयारी कर सकते हैं। BA करने के साथ साथ इसके साथ साथ आपको आईपीएस, आईएएस के जो भी यूपीएससी द्वारा एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उसकी तैयारी कर सकते हैं। आप पुलिस की तैयारी कर सकते हैं, एसआई, सब इंस्पेक्टर हो गया, इन सब में तैयारी करके आप अगर हम बात करें, अगर आप किसी बैंकिंग सेक्टर में जॉब करते हैं या फिर रेलवे में जॉब करते हैं या फिर पुलिस एसआई बनते हैं, उसमें अगर गवर्नमेंट सेक्टर में बात करें तो जो आपकी सैलरी रहेगी वो कम से कम पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग मंथली सैलरी यहाँ पे दिया जाएगा गवर्नमेंट और आपको भत्ते भी दिए जाएंगे। तो Career Option काफ़ी सारे निकल के आते हैं। अगर आपने BA किया है, BA के बाद भी कई सारे Career Option, ये सारे Career Option, इसके अलावा भी कई सारे Career Option आपके पास होते हैं। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।